अगली विश्यो की खबर है, वेश्विक निउस है, फुल्गो जॉलामखी, किस देश में हुआ था, गौाटेमाला, गौाटेमाला उत्तरी अमेरिका और दक्षिन अमेरिका के बीच में लैटीन अमेरिकन देश आते हैं, जिनको बोलते हैं लैटीन अमेरिकन, लैटीन अमेर एनी विए माईप्ट है नॉर्थ अमेरिका साओथ अमेरिका ध्यान से देख लीजे नॉर्थ अमेरिका साओध अमेरिका बीच में लेटिन अमेरिका तैं यही सब्छेमाय आए और ठोड़ा रिफाइन करके देख लेते हैं पिछले लक्षर में हमने United State of America, Mexico के बीच की Boundary Wall का discussion किया था, हमने ये भी देखा था कि क्या Tropic of Cancer, या कि करकरेखा, क्या Mexico से पास करती है, या USA से पास करती है, देखे साफ साफ है, सिर्फ Mexico से ही पास करती है, उसके बाद हमने देखा था, Gulf of Mexico में Rio Grande River है, Mississippi, Missouri है, Guatemala यहाँ पर ए पता होगा पनामा एक देश भी है यहाँ पे, तो उत्तरी अमेरिका, दक्षिन अमेरिका के बीच में जो लाइटीन अमेरिकन देश है, उसमें आता है Guatemala, फुई गो जो अलम की आप याद रखेंगे, हलाकि बहुत एक्ट्रा थोड़ा सा अपर हैंड और लेना चाहते हैं त कुछ facts है important, Thailand हमने पिछले lecture में भी देखा था, South East Asian nation की बार जब हम कर रहे थे, दस देशों की, Thailand की राजधानी Bangkok हमने चर्चा की थी, Bangkok है, किस नदी के किनारे, चाओ फ्रायर नदी के किनारे एक पर फिर से हम देख लेते हैं, जितनी बार आप Atlas देखेंगे, उतनी बार Thailand से जोडता है, उसके बाद Thailand, जो अभी हमारी की खबर है, वो है Thailand की गुफा में, फुटबाल खिलाडी फस गया थे, उनको रेस्टू किया गया, बचाया गया, कुछ इससे जो सम्मंदित तत्थ हैं, वो आपको जानने बेहत आवश्यक है, exam point of use है, UPSC हमेशा South East Asia पर इस करके फोकस करके प्रस्ट जरूर पूरता है, थाइलेंड की राजधानी बैंकोक, चाउफ्रायर रिवर के किनारे हैं, हमने बात कर ली कई बार ये चीज़ देख ली, Gulf of Thailand की किनारे है, ये भी हमने देख लिया, चाउफ्रायर रिवर Gulf of Thailand में ही गिरती है, ये भी देख गुफा का नाम याद रखिए, थामलुआंग गुफा, थामलुआंग, चीन सीमा के पास है, तो जाहिर सी बात है अपर नदन साइड में होगी, ये थाइलेंड ये है, तो यहाँ पर चांगलुआंग गुफा थी यहाँ पर, देख हमने और भी डिसकस किये थे, लाओ से ए अपना एक यहाँ पर मिशन भेजा था तो जानना बेहाँ दावस्चेक है इसको क्राकेनल का निर्मान अंडमान सागर को थाइलेंड की खाड़ी से जोड़ने के लिए किया जा रहा है इंपोर्टेंट खबर है आप सब इस तरह से याद रखेंगे हमने देख लिए ग sava मेस के वुक्षार दॉटेमाल वाली वे खबर हमने देख ली अगली ख़बर पर चलते हैं है केटलोनिया शांती वारतला महत्यूपूंड ख़बर है केटलोनिया यूपी जुन आपी पी-स ने भी पूच लिया Share हमीसा ख़ब्रों में बना हुआ है, जहिर सी भाइथे कि हम Go E नें, हमने चोटा सा अपना है मेरा सब्स्रैंस zijn, उसमें उमक्ष्ण लिय लिए कि पूर्च्डाईल है, हम्मध्यसागरश। अट्लांटिक महासागर उन दोनों के बीच में जिब्रेल्टर की संदी है लेकिन इसको मैप में देख लेते हैं यूरोप के मैप को काट करके हमने देखे यह यूरोप का यूरोपीन यूनियन का मैप है कतलूनिया यहाँ पर है यह है आईबीरियन पेनिंसुला मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट मैं आपको बताने जा रहा हूँ यह जो यहाँ पर आपने एक कट देखना रहा हूँ यह देखिए तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ है एक तरफ से लेंड मास है तो जाहिर से बात है इसको क्या बोलेंगे पेनिंसुला यानि कि प्रायदीप प्रायदीप में इसका नाम क्या है आईबीरियन पेनिंसुला आईबीरियन पेनिंसुला कुश्चन किसी और माफियातर की UPSC में पूछ सकता है कि इंमें से कौन सा इसा आई आई जो आई बीरियन पेनिसुला में नहीं आता है। आप ध्यान देंगे कि पूर्टगाल और स्पेन दो ही आते हैं आईबिरीन पेंसुला में केटलोनिया स्पेन का एक प्रांथ है जिसने अपनी स्वायतता की गोशना कर दी कि हम अब फ्री रहेंगे यह मतलब फेटलोनिया का अलग देसी बनने जा रहा था लेकिन स्पेन ने उसको रद कर दिया वहां पर विवाज चल रहा है बासिलोना यह फुटबाल कलब है जब हम लोग फुटबाल देखते हैं बासिलोना रियल मैड इरिक इन सबके फुटबाल देखते हैं तो बासिलोना यहां पर रहा है ध्यान दीजे Mediterranean Sea है नीचे और उसके West Side में यहाँ पर Atlantic Ocean है Atlantic Ocean को Mediterranean Sea से बीच में Gibraltar की संधी अलग करती है या जोडती है कुछ भी आप समझ लीजिए उपर चलेंगे France देश होगा पर उपर चलेंगे Germany, Netherlands, Europe का आपको Atlas देखना है Atlas का नाम आप याद रखिए चाहिए आप Oxford का Student Atlas ले लीजिए या फिर आप Atlas ले लीजिए Orient Black Swan Orient Black Swan का Atlas आप देए सकते हैं World Map के लिए Black Swan Atlas अच्छा होता है और अगर इंडिया का देखना है तो Oxford वाला भी चलता है, Almost कोई भी एक ले लेंगे चलेगा देखे, उसके बाद दूसरी न्यूज है, स्रिलंका में राजनेतिक संकर चला है तो स्रिलंका की भववली की सिति क्या है, आप सब जानते है दक्षिड एशिया का एक देश है, भारत के दक्षिड में है Gulf of भारत का यह जो प्राइदी पी पार्ट है, यहाँ पर देखे इस नक्से से तो आप फैमिलियर होंगे तो प्राइदी पी पार्ट में यहाँ पर आएगा आपका स्लंका सिलंका में Gulf of मनार, यह है Gulf of मनार तो बे अप बेंगॉल को Gulf of मनार से कौन सी स्थेट कौन से संधी जोड़ती है पार्क जल संधी, महत्वपूर्ण है, छोटे-छोटे वन डे एक्जाम बहुत पुछी जाती है इसको बोलते हैं पार्क स्थेट वहागे governor थे तमिल नाडू के चेन नहीं के उनके नाम पर मदरास प्रविंसी गवर्नर थे उनके नाम पर रखा गया तो सिलंका की स्थिति है आप जान लीजे सार्क दक्षिड एसिया जो सहयोग संग्यथन है सार्क साउथ एसियन असोसियेशन फर रीजनल को आपरेशन दक्षेश भी बोलते हैं इसको सार्क का ये एक्टिव मेंबर है पुछ यहाँ पर पूर्ट इंपोर्टन है हमन टोटा पूर्ट ये सब चीज़ें आपने पढ़ भी रखी होंगी आयो तो सिलंका का जो राजनायतिक संकट है इस पर मुख्य परिच्छा में प्रस्ण इस तरह से पूछाया सकता है कि भारत के अपने पढ़ोसी देशों के संबंध हाल ही में परिवर्टित हो रहे हैं आप इनको कैसे इस तरह से देखते हैं आगे देखते हैं अगली खबर है वेस्टमिस्टर ब्रिटेन की जो संसदी प्रणाली है उसमें ब्रिटेन की प्रधान मंत्री के विरुद अविस्वास प्रस्ताव की सम्हामना ब्रैक्त की गई ऐसा राज सभा न्यूज में बोला गया देखिये राज-सरकारी जो चैनल होते हैं उस पर झो खबर आती हैं अब देखिये भारत की जो संसदी प्रणाली है यह किस पर ब्रिपेंडनिक है वेस्टमिस्टर मॉडल यानि कि बृतेन की संश्धीपणाली पर ही अधारित है अब जाहिर सी बात है अगर बृतेन के प्रदानमंत्री के बिद्धू अविश्वास पस्ताव लाए जा रहा है तो भारत में भी इसका जो इससे सम्मंदित भारत में संविधान में तथ्य हैं दान मंत्री या मंत्री मंडल सामुई कुरूप से किसके पर उत्तरदाई होता है लोकसभा में अभी स्वासपस्ताव कभी भी कहां लाया जाएगा लोकसभा में राज्रभा में लाया नहीं जाएगा क्योंकि उत्तरदाई तो कहां है लोग सभाम के प्रति हैं, यह सब चीजें एक बार revise करें आप, ऊठी खबर हैं लेकिन मोटी खबर हैं, यह खबर हमने revise कर ले थी, पिछले लेक्षर में देख ली थी, इस बार revise कर ले रहे हैं, हमने देखा था कि North Korea के जो साषक है Kim Jong और United State of America के राश्ट्रपती Donald Trump, इन दोनों की पहली मुलाकात सिंगपूर में हुई थी जिसको सिंगपूर समिट बोलते हैं, दूसरी मुलाकात इनकी फिलिपिन्स में, फिलिपिन्स नहीं, वियत नाम में हुई, पहली मीटिंग जब हुई थी, तो सेंटोसा आइलेंड है सिंगपूर में वहाँ पर हुआ, और दूसरा कहां पर हुआ, वियत नाम की राजधानी हनोई है वहाँ पर, आगली ख़बर पर चलते हैं, देखें, फिर मैंने ये इसलिए बार-बार लिखा है अपने नोट्स में, उत्तर कुरिया, अमेरिका, शान्तिवारता, स्थान से इंगपूर, ये पहली शान्तिवारत बार-बार इसलिए लिखा हुआ है, मैंने अपने नोट्स में, मैं आपको ये दर्साना चाहता हूँ, कि पूरे दो-चार महिने तक ये ख़बरे निउस में आई हुए, देखें, UPSC कभी भी बड़ी चीजें पूछता है, जो आम तोर पर हर अखबार में, हर TV चैनल पर र तो सांति वरता वाली चर्चा हर जगा रही है, इसलिए मैंने उसको बार-बार लिखा है, इंफैसिस देने के लिए कि आपको तयार करना है, जो ग्रफिकल पॉइंट अफ यू से, पॉलिटिकल पॉइंट अफ यू से, दूसरा है, सहीवत राज, अमेरिका, मैक्सिको, दि ब्रिटेन का, यूरोपियन यूनियन से अलग होना, इसको नाम दिया गया, ब्रेक्जिट, मतलब ब्रिटेन का इक्जिट, ब्रिटेन का बाहर निकलना, ब्रिटेन तो देश है है, तो ब्रिटेन का बाहर निकलना ना, इसको बोलता है, ब्रेक्जिट, ब्रेक्जिट का एक प्रदानमंत्री हैं ब्रेटेन की इनी के खिलाफ अभिस्वास परस्ताव की चर्चा अभी हम कर रहे थे तो चेकर दील यह भी मातुपूर्ण है पूछ सकता है तो ब्रेक्जित मस होता है यहीं कि ब्रेटेन के यूरोपीन यूनियन से अलग होने के मस होते सम्मंदित है रू रूस और उक्रेन में चरम तनाओ हमने रूस और उक्रेन का देख लिया फिर से रिवाइस कर लेते हैं रूस और उक्रेन के बीच में क्रिमिया पेनिसुला है कर्च कर्च यह लिखा भी हुआ है आगली ख़र पर चलते हैं फ्रांस के ये लबेस्ट परदर्सनकारी फूर सकता है ये लबेस्ट परदर्सनकारी किस देश में अभाई कि खिला कर दसेना होगा है में प्रांस अभी हमने मुखिल से पांच पर पहले यह कीज़ा है repeat कि प्रांस देश कहां पर है आप देखिए हमने आइबीरियन पर पेंशुला देखा इमने the west side में पूर्त गाल देखा के सपेंड देखा कटेलोनिया प्रांत देखा पर के ओपर है पर सैंध जर्मनी नीडर प्रिलंका का राजनितिक संकट बार बार आ रहा है देखिए तो इसको लब याद करके ही जाना है अगर आप UPSC में बैठ रहे हैं आई इसके प्रिलिम्स वरिक्टा में जैसे प्रिलिम्स आपका न रुके तो आपको इस दरसे दाइमेंशन वाई सोच करके एटलस के उपर फोकस करके दस सवाल आप कम से कम अपना बढ़ा सकते हैं आगे देखिए इंडोनेशिया में भूकंप और सुनामी मैं कहता हूँ बार बार आपसे कि UPSC साउथ इस्टेसिया मेडिल इस्ट इन सब के बहुत फोकस करता है इंडोन आप आप जावा जावरजविव पर है लेकिए सुमात्रा दीषय जावा इंडोनों के बीच में सुनडा खाडी है अधिया जावा दीपर ही इंडोनेशिया की राजधानी जाकर्ता बोर्णियोदीप है, बोर्णियोदीप में तीन देश हैं, देखे, एक स्का एटलस देखे, इंडोनेशिया, सुमात्रा, जावा, जकारता, इसकी राजधानी, सुंडा, स्टेट, सुंडा लैंड भी बोलते हैं, इसको कराकटोवा, कराकटोवा भी याद रखिए, कहां पर ह और सुमात्रा जावा होई गया कली मंतन कली मंतन बोलते हैं किसको गली मंतन बोलते हैं जो बोनियो आईलेंड हमने आप मुन्यो दीट देखा ना मुन्यो दिप में तीन देश हैं हमें मलेशिया, बोनेई, और कलिंट कलİमतन इंडोनेशिया का ही एक part है इंडोनेशिया विशु का सबसे बड़ा आर्कीपिपीलागो है आर्कीपिलागो किसको बोलते हैं सीधा सीधा सवाल पूछ लिया गया था What is आर्कीपिलागो? आर्कीपिलागो is a group of islands जो बहुत सारे islands का group हो जाए उसको आर्किपिलागों बोलते हैं, विशुका सबसे बड़ा आर्किपिलागों कौन है, इंडोनेशिया, तो कलिमंतन पार्ट है, जो बुर्नियो आईलेंड पर है, सुलावेसी, समू भी आता है, मलोकू भी आता है, तो आपको नाम यह सब पढ़े होने चाहिए, पूछ सकत है कि इंडोनेशिया कि आसपास इतने छोटे-छोटे आईलेंड डेवलप हुए है, तो आप देखेंगे कि वो एक्टिव वांडरी पर है वहाँ पर, यह ख़बर समाथ होई, अब आगले पर चलते हैं, अब दिसंबर मन्थ हमने कंप्लीट कर लिया, कुछ पार्ट फरवर बार बार हमने इसको देख लिया, जिसे की दिमाग में छप जाए, यह ग्रांदे रिवर गल्फ अफ मेक्सिको में, फाल करती है, बंगला देश में चुना हुआ, यह ख़बर छूटिया था, बंगला देश में चुना हुआ, तो यह बात याद रखें, कि प्रधान मंत्री कौन हुआ, यह सब UP PCS में पूछता है, आईस की परिच्छा में ब्यक्तिवादी प्रशनों अब नहीं पूछे जा रहे हैं, साथ-ाट सालों में, आईस की परिच्छा में उस देश सम्मंधित भोगोलिक राजनेतिक चीज़ा पूछी जाती है, तो से खसीना जीती है, किया से हमको भोगोलिक सीमा देखने है, देखिए भारत की जो अंतरश्टी सीमा है, वो सबसे ज़्यादा टच करती है किसके साथ बांगलादेश के, गलती से भी चीन मत लगा दीजिएगा, इन दूसरे नमबर पर है, सबसे बड़ी बांडरी बांगलादेश के साथ है, न भारत की सरवाधी कलंबी सीमा बांगलादेश के साथ ये तो हमने डिसकस कर लिया, भारत के कुछ राज जो बांगलादेश से संपर बनाते हैं, आप अटलस लेकर के सामने बैठिए, देखिए, और ये चीज़ जरूर नोट कर लिजएगा, क्रम के हिसाब से, सबसे ज़्य known जो ऑगिजीए, अगर आप इस तरह से बंगलादेश का बंगलादेश का आटलस बनना चाहें तो इस साड से वेस्ट वंगाल आता है, यह तक फिर आसाम आता है थोड़ी दूर तक, फिर आसाम नीचे भी आता है, यहाँ पर बीच में मेघाले आता है, यहाँ पर आएग खुल कितने राज हो गए पांच राज है ध्यान देने वाली बात है सिक्किम बांगलादेश से टच नहीं करता है हालां कि सिक्किम से एक नदी निकलती है तीसता जो बांगलादेश में जाती है लेकिन सिक्किम की बांडरी बांगलादेश से नहीं लगती है सिक्किम की कंगो है और एक सिंपल कॉंगो है तो ऐसे च्ठथ construction यह ön हूण पिर हेद लिखा टे तेंट अप लिखा वेज़ा कि इसकी सीमा लगतीए अने-सीमावर्ती देस कों से है, कैम्ईरून है, सेंटरल अफलिकन रिपडिक है, डी-ार कांगो है, कांगो नदी, डी-ार कांगो, और नॉर्मल कांगो जो देस है, उसके बीच में कांगो नदी, उसकी सीमा बनाती है, बागी कुछ और भी important तत्य थुखियों को नदी है और इसकी राजधानी क्या है किन्सासा एक Republic of Congo इसकी राजधानी तो ब्रज़ाविले है किन्सासा दूसरे देश की राजधानी है अंगोला एक देश है Democratic Republic of Congo है गेबन है Central African Republic है Camerun है इन सबसे अलांकि इस तरह के प्रस्ट ने पूछता यूपीसी बस इतना ही पूछा है आज तक अफरीका के रेस्पेक्ट में इन में से कौन सा देश पूर्टा लैंड लॉग्ड है मतलब कंप्लीटली लैंड लॉग्ड यह पूरी तरह से लैंड लॉग्ड नहीं हुआ पूरी तरह से लैंड लॉग्ड कंट्री किसको मागनेंगे DR कॉंगो को ऐसे ही पूछता है प्रस्ट आगे बढ़िए इन का चंद्रयान चांग E4 का नम है चांग E4 या चैंग E4 दोनों कहते हैं इसने चंद्रमा के छाया वाले छेत्र में प्रवेस किया तो पूछ सकता है कि चांग E4 किसका प्यान है चंद्रयान है या किस गरह किस सेलेस्टियल बॉड़ी के एक्स्प्लोरे मतलब मून के लिए गया है, मून एक्सपडिशन है, चांग इफोर नान है, चीन का है, अगली खबर है पाबुक तूफान, पाबुक तूफान कहा है, थाइलेंड की खाडी में, कई बार हमने थाइलेंड की खाडी देख लिए एकदम कंठस्ट हो चुका, तो पाबुक पती जेल बोल सुना रहे तो ब्राजील, ब्राजील को एटलस ओपन कीजिए, वहाँ पर देखे क्या, कौन कौन सी घासे हैं, देखे वाब ब्राजील और वेंजुएला, इन सब के पास में जो ग्रास लैंड है, वो सबसे ज़्यादा इंपर्टेंट है, UPSC के लिए, आप वेतनाम की राजधानी होचिन मिन है, कमबोडिया की राजधानी हनोई है, लाउस की राजधानी वियंतियन है, और थाइलेंड की राजधानी चाउफर है, शायद थोड़ी दिर पहले मैंने गलती से बोल दिया था, वेतनाम की राजधानी हनोई होचिन मिन है, कमबोडिया पोचिनमीन उसकी अलग सिटी है, वियतनाम की राजधानी हनोई ही है, लाउस की राजधानी वियंतियन है, कमबोडिया की राजधानी फेनोमपेन है, हाइलेंड की राजधानी बैंककॉक है, और मैमार की राजधानी नाईपाई ता है इसी के साथ ये लेक्चर समात करते हैं अगला लेक्चर में देखें